दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने UKSSSC के password को कैसे reset कर सकते हैं। अगर आप UKSSSC के OTR का password भूल गए हैं तो मैं आज आपको बताऊंगा कि आप उसे कैसे चेंज कर सकते हैं। password reset करने के लिए आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मुश्किल से आपको पाँच मिनट लगेगी और आप अपना password को reset कर लेंगे। तो दोस्तों बने रहे वीडियो में लास्ट तक, आपको मैं पूरा प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप आएंगे ब्राउजर में। ब्राउजर में आने के बाद आपको टाइप करना है UKSSSC, ये टाइप करके आप सर्च कर देंगे। इसके बाद आपको सबसे ऊपर ये वेबसाइट मिलेगी उत्तराखंड सबऑर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन की, आप इसे ओपन कर लेंगे। ये होम वेबसाइट है, ये UKSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आपको इधर साइड में एक ऑप्शन मिलता है वन टाइम रजिस्ट्रेशन, आप इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ से one time registration OTR click here पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ से दोस्तों लॉगिन करना होता है। यहाँ पे आपको यूज़र नेम password डालना होता है, लेकिन आप अपना password भूल गए हैं तो आपको क्या करना है, आपको नीचे आना है, forget password या यूज़र नेम पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ से forget password अपने एसएमएस के द्वारा कर सकते हैं, forget password ईमेल के थ्रू भी कर सकते हैं। अगर आपके पास मोबाइल नंबर नहीं है तो आप ईमेल के थ्रू भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे दोस्तों अपने मैसेज के द्वारा कर रहे हैं। हम यहाँ पे अपना यूज़र नेम डालेंगे। आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम डाल देना है, जो भी आपने यूज़र नेम क्रिएट किया था। इसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डालनी होती है डेट ऑफ बर्थ। आप अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल देंगे। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, जो मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर्ड है वही नंबर आप यहाँ पे डालेंगे। अब आपको यहाँ पे डालना है कैप्चा कोड। ये जो आप स्क्रीन पर कैप्चा कोड आएगा वही कैप्चा कोड आप यहाँ पे डाल देंगे। ये सारी चीज़ें डालने के बाद आपको क्या करना है, आप यहाँ से सबमिट पर क्लिक कर देंगे। ये देख सकते हैं आप, password reset successfully, you will receive your new password shortly on given contact detail. आपका password reset हो चुका है। आपको आपको मैसेज के थ्रू एक password सेंड किया गया है, वो उस password से आप इसे लॉगिन करेंगे। आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये password मुझे सेंड किया गया है, यही password आप मैं यहाँ पर डाल के इसे लॉगिन करूँगा। तो आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम डालना है, जो आपने यूज़र नेम बनाया था वो यूज़र नेम आप यहाँ पर डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे वो password डालेंगे जो password आपको मैसेज में मिला है, सेम password आपको डालना है। दोस्तों आपको ध्यान रखना है जो इसमें अल्फ़ाबेटिक है वो स्मॉल में भी है और कैपिटल में भी है होते हैं, तो आपको ये ध्यान से डालना है कि स्मॉल वाले स्मॉल में डालें आप, कैपिटल वाले कैपिटल में। जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। इसके बाद ही हम ये कैप्चा कोड डालेंगे, जो कैप्चा कोड स्क्रीन पर आएगा वही कैप्चा कोड हम यहाँ पे डाल देंगे। अब आपको सिंपल लॉगिन पर क्लिक कर देना है।
अब आप ये देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, वन टाइम password रिसीव या एसएमएस, और आपको जो password मिला है वह password एक बार और यहाँ पे डालना होता है। जो password आपको मैसेज के थ्रू मिला था अभी, वही password आप यहाँ पे डालेंगे। तो, तो वही वाला password मैं यहाँ पे भी डाल देता हूँ। अब आपको क्या करना है, नीचे आपको न्यू password बनाना है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है दोस्तों, password must be of minimum eight character. आपका जो password है वो लगभग एट कैरेक्टर्स का होना चाहिए और इसमें दोस्तों कंटेन होना चाहिए one upper case, one numeric and one special character. यानी कि दोस्तों आपका जो आप password बनाएंगे उसमें आपका जो फर्स्ट लेटर है आप उसे कैपिटल बना लें, इसके बाद आप थोड़े स्मॉल कैपिटल में ले लें, इसके बाद आपको एक स्पेशल कैरेक्टर लगाना है, जैसे कि आप एट द रेट लगा सकते हैं या फिर कुछ और स्पेशल कैरेक्टर लगा सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप एट द रेट लगा लें बीच में। जैसे कि दोस्तों मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ एक एग्जाम्पल, इस तरह से आप अपने password को बना सकते हैं। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। इसी तरह से मैं अपना password यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ और आप भी इसी तरह से बना सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे एक बार फिर से वही password डालना है जो आपने ऊपर डाला है, सेम password आपको दोनों में डालना है। इसके बाद आप password डालने के बाद आप यहाँ पे ये कैप्चा कोड डाल देंगे, जो कैप्चा कोड आपकी स्क्रीन पर आएगा वही कैप्चा कोड आप यहाँ पे डाल देंगे। ये सारी चीज़ें डालने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जब आपकी सारी चीज़ कंप्लीट फिल हो जाएगी आपको सिंपल चेंज password पर क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हैं your password has been changed successfully. अब आपका password दोस्तों चेंज हो चुका है। ये देखिए दोस्तों हमारी आईडी यहाँ पे लॉगिन हो चुकी है, हमारा password भी reset हो चुका है। जो अपने password बनाया है वही password हमारा अब क्रिएट हो चुका है। तो दोस्तों इसी तरह से आप भी अपने password को reset कर सकते हैं। मैंने आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस करके दिखा दिया है कि आप अपने password को कैसे reset कर सकते हैं और कैसे अपने password को चेंज भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। धन्यवाद दोस्तों।